Hello guys, welcome back to my YouTube channel SKM study a way of success. और प्यारे बच्चों 2021 का है, 2022 में से यही आएगा, क्योंकि ये प्यारे बच्चों 70% सिलेबस का ये जो न्यू, जो आपका न्यू सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग पेपर है। जो आपका री एग्जाम हुआ था, आपको पता होगा कुछ बच्चे जो, अ, रिजल्ट के दौरान फेल हो गए थे या फिर उनको वो बोले कि मुझे और नंबर चाहिए, तो उनका प्यारे बच्चों री एग्जाम कराया गया था कंडक्ट, उसका पेपर हिंदी का। तो सामान्य हिंदी का इस बार 2022 में इसी प्रकार आएगा, सेम टू सेम, कोई भी चेंजेस कोई भी बदलाव नहीं होगा। हालांकि जो टाइमिंग है वो बदल जाएगा, दो, जो दो घंटे है वो तीन घंटे पंद्रह मिनट का समय हो जाएगा प्यारे बच्चों, और कुछ नहीं। आज का वीडियो लाइक टारगेट है 1000, और जो आपको ये दिए हैं ना, इन सभी का प्यारे बच्चों अ, वीडियो सीरीज आने वाला है। क्या आने वाला है? वीडियो सीरीज आने वाला है। अति लघुत्तरी से लेके विस्तृत उत्तरी तक, न्यूमेरिकल तक, चाहे physics, chemistry, biology, Hindi, English, सारे प्यारे बच्चों विथ सोल्यूशन और इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बेहतरीन तरीके से आपका 95% प्लस परफॉर्मेंस मैं दिलाऊंगा। इस बात की गारंटी प्यारे बच्चों यह SKM study लेता है कि आपका 95 दिलवाने का, ठीक है ना। तो लाइक जरूर कर दीजिए। लाइक टारगेट कितना है? 1000 लाइक टारगेट है। और हाँ, एक आपको महत्वपूर्ण सूचना है, यदि आपको Pdf और नोट चाहिए तो टेलीग्राम चैनल है, जाके ज्वाइन कीजिए SKM study. SKM study क्या है प्यारे बच्चों? टेलीग्राम चैनल है, जाके फटाक से ज्वाइन कीजिए, link in the description box. तो ये प्यारे बच्चों सामान्य हिंदी का पेपर है जो कि 100 नंबर का आपका आता है। कितने अंक का आता है? 100 अंकों का सामान्य हिंदी का आता है। प्रारंभ में 15 मिनट प्यारे बच्चों प्रश्न पत्र को पढ़ने के लिए, और ये आप तो टिक लगा लीजिए, ये इसको प्यारे बच्चों प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि आप टिक लगा लीजिए, क्योंकि ये प्यारे बच्चों सेम टू सेम इसी से आने वाला है, इससे बाहर आएगा नहीं, इस बात की गारंटी देता हूँ। मैंने आपको 3 सालों का पेपर आपको मैंने, अ, दिखाया निकाल के कि किस प्रकार से पेपर पैटर्न रहता है। पहला प्रश्न है, माता भूमि के लेखक हैं। माता भूमि के लेखक कौन है? जैनेन्द्र कुमार, पंडित दीनदयाल उपाध्याय, या फिर प्रोफेसर जी सुंदर रेड्डी, या फिर वासुदेव शरण अग्रवाल। इसका प्यारे बच्चों आंसर कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिए। बाकी इसके प्यारे बच्चों पूरे बहुविकल्पी, पूरे अतिलघुत्तरी, पूरे दीर्घोत्तरी, यानी कि पद्यांश, गद्यांश, जीवन परिचय सारे एक एक वीडियो मिलेंगे, तो इसलिए आपको टेंशन नहीं लेना है। जी हाँ, 5 अगर जीवन परिचय देंगे तो पांचों वीडियो, पांचों जीवन परिचय एक ही वीडियो में होगा। ऐसा प्यारे बच्चों मैं आपको वीडियोस देने वाला हूँ। डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी की रचना कौन सी है? आचारा मसीहा, विचार प्रवाह, तट की खोज, दस द्वार की सोपान तक। कमेंट कीजिए अपने आंसर को और देखिए कि मुझे प्यारे बच्चों ये तैयार है कि नहीं। अगर तक अब अभी तक आप अपनी तैयारी नहीं किए हैं तो अब तैयारी करना शुरू कर दीजिए। 2 महीने बचे हैं और 2 महीने प्यारे बच्चों 95 गेन करना है आपको बोर्ड एग्जाम में। क्या आपका सपना नहीं है क्या? क्या अपने मम्मी पापा का सपना नहीं है क्या कि मेरा बेटा भी टॉपर बने? क्या आपका सपना नहीं है मैं नीट क्वालिफाई करूं, आईआईटी, जेई, पॉलिटेक्निक सब कुछ करूं? क्या आपका सपना नहीं है? सपना नहीं हो तो कमेंट कीजिए, नहीं तो प्यारे बच्चों मेरे साथ मेहनत करना शुरू कर दीजिए। कमेंट कीजिए कि जी हाँ सर आपके साथ मेहनत करूंगा, और इस बात का प्यारे बच्चों अपने से प्रॉमिस करता हूं कि जो हम आज बोल रहे हैं वो हम करके दिखाएंगे और हमारे अंदर भी वो ताकत है, ठीक है ना।
अगला है प्यारे बच्चों, निम्नलिखित में से प्रोफेसर जी सुंदर रेड्डी की रचना नहीं है, सेम टू सेम आने वाला है, बाहर नहीं रहेगा। चार ऑप्शन है, सही ऑप्शन देना होगा। और अगला है आरोहण प्रमुख स्वामी जी के साथ मेरा आत्म आध्यात्मिक सफर कृति के रचनाकार हैं। फिर यहाँ प्यारे बच्चों यहाँ पे एक अगला है, यहाँ पे कृति और उसके रचनाकार का एक सहयुग्म कौन सा है, किसका है, वही आपको देना है। रीतकाल महाकाव्यात्मक कृति है पृथ्वीराज रासो, रामचंद्र का वैदेही वनवास या साकेत। तीसरा सप्तक का प्रकाशन हुआ था और ये मैंने आपको टिक भी लगाया था कि आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इसलिए इसको प्यारे बच्चों जरूर से जरूर तैयार कर लीजिए। पता नहीं आप लोग तैयार किए नहीं, लेकिन तैयार कर लीजिए आज ही। उन्नीस सौ इक्यानवे, उन्नीस सौ चौवन में, उन्नीस सौ उनसठ में, उन्नीस सौ अठहत्तर में। अगला है छायावादी कवि नहीं है कौन? राम कुमार वर्मा, सुमित्रा नंदन पंत, महादेवी वर्मा या फिर मैथिली शरण गुप्त। अब आपको पता होगा कि छायावादी कवि कौन कौन से हैं, तभी तो आप पता बता पाएंगे ना कि इसमें से कौन नहीं है। तो सबसे पहले आपको क्या याद करना है कि छायावादी कवियों के नाम कौन कौन से हैं। बाकी मैं करवा दूंगा, ट्रिक्स से करवा दूंगा, इसकी बिल्कुल आपको टेंशन नहीं लेना है, ठीक है ना। बहुत बेहतरीन तरीके से क्लास चलने वाली है आपकी, चल भी रही है। चांद का मुंह टेढ़ा कविता संग्रह की रचनाकार कौन है? गजानन माधव, मुक्तिबोध, धर्मवीर भारती, रामधारी सिंह दिनकर या फिर ज्ञानेंद्र पति। अगले हैं मैथिली शरण गुप्त की काव्य कृति है त्रिकाल संध्या, इत्यलम, सिद्धराज या फिर नील कुसुम। कौन से प्यारे बच्चों सही ऑप्शन आपको देना है। इसको तो टिक लगा लीजिए, ये प्यारे बच्चों बहुत ही महत्वपूर्ण है, गद्यांश पर आधारित, इसको आप टिक लगा लीजिए। भगवान बुद्ध ने मार विजय के बाद से लेके यहाँ तक टिक लगा लीजिए। मैं अचरज से उस योग की मिलन लीला की को देख रहा हूँ। और ये प्यारे बच्चों आपको टिक लगा लेना है, बहुत इंपॉर्टेंट। बस इसे पांच ही सवाल पूछेगा, ज़्यादा नहीं पूछेगा। इसमें पूछा है पहला कि कौन बोधिसत्वों का शिरोमणि बन गया, मार शब्द किसका पर्यायवाची है, बोधिसत्व और अभिचार शब्द का अर्थ स्पष्ट कीजिए। यहाँ पे एक आपको अलग सा प्रश्न मिला है कि मार शब्द किसका पर्यायवाची है। तो पर्यायवाची प्यारे बच्चों इस बार जो पेपर पैटर्न मिला था 2021 में कुछ अलग सा रहने वाला था। रहने वाला क्या था कि यहाँ पे जो प्यारे बच्चों प्रश्न ही पूछता था, लेकिन इस बार यहाँ से पर्यायवाची पूछ लेता है, कभी कभी तो अलंकार पूछ लेता है। अलंकार तो हमेशा प्यारे बच्चों आपके पद्यांश पूछता है, पद्यांश में तो अलंकार तक पूछ लेता है। और एक ये तैयार कर लीजिएगा, भाषा की साधारण इकाई शब्द से लेके आप तक ये वाला ढूंढ लीजिए, ये वाला, ये तो जरूर तैयार कर लीजिए, ठीक है ना। इसमें इसको एक ना एक तो आपको पक्का फंस जाए, पे, पेपर वही आपका पूरा आएगा, देख लीजिएगा। और यहाँ पांच प्रश्न पूछा गया है और यहाँ पे देखिए कि अर्थ स्पष्ट करना है कि दैनंदिन और अनायास शब्द का अर्थ स्पष्ट के मतलब क्या होता है। तो ये प्यारे बच्चों उन्होंने प्रश्न रिलेट करके कहीं ना कहीं पूछा है, तो इसलिए आपको बेहतरीन तरीके से आपको तैयार करना है इस बार। और फिर यहाँ पे प्यारे बच्चों पद्यांश पर आधारित प्रश्न बने थे कि नील परिधान भी सुकुमार से लेके प्यारे बच्चों यहाँ तक आप टिक लगा लेंगे, ये वाला दिखाई देता हो छविधाम। अब यहाँ से प्यारे बच्चों प्रश्न पूछेगा यहाँ पे, और यहाँ पे एक देखिए अलग से यहाँ पे मिला है कि परिधान और छविधाम शब्द का अर्थ, यानी कि आपको अगर कोई भी आप पद्यांश को पढ़ रहे हैं तो सबसे पहले उसमें शब्द, कौन सा शब्द किसका मतलब क्या है और कौन सा पर्यायवाची होगा, तो पर्यायवाची भी आपको रटना सबसे महत्वपूर्ण उतना ही है जितना प्यारे बच्चों आपको प्रश्नों को रटना, क्योंकि पर्यायवाची अगर तैयार होगा तो पर्यायवाची उधर आपको दो अंक दिलाएगा, कहीं ना कहीं एक अंक इसमें से पद्यांश से और एक अंक गद्यांश, यानी चार अंक वो आपको जरूर से जरूर दिलवा देगा ऐसे, ठीक है ना। और अथवा कर में एक दूसरा भी दिया है यहाँ पे, वो क्या दिया है, यह मनुज, इसका आप कहेंगे तो सोल्यूशन मिल जाएगा, इसको लेके बिल्कुल भी आपको टेंशन नहीं लेना है, बस जो भी आपको पेपर पैटर्न अभी दिखा रहे हैं बस देखते रहिए, बाकी गारंटी मेरी प्यारे बच्चों करवाने की, उसकी आप टेंशन, क्योंकि आप लोग पढ़ भी तो रहे होंगे, ऐसे तो है नहीं कि आप बैठे हैं, आपको पेपर पैटर्न पता होना चाहिए कि किस प्रकार से पेपर प्रश्न आते हैं, क्योंकि आधा से ज़्यादा प्रश्न आपके पिछले साल के पेपरों से अगर तैयार कर लीजिए तो वहीं से आपके मिल जाएंगे। हालांकि इस बार सिलेबस की कटौती हुई तो क्या हुआ, तो इसीलिए मैंने तो सन 2021 का पेपर प्यारे बच्चों सबसे पहले आपको अपने यूट्यूब चैनल SKM study देखने को मिला, कहीं आपको मिला आप ही बता दीजिए कि कोई ट्वेल्थ की क्वेश्चन पेपर अपलोड किया है, कोई भी नहीं किया है, ये 100% मैं गारंटी दे रहा हूँ, आप देख लीजिएगा। यह मनुष्य जो सृष्टि का श्रृंगार है, यहाँ से लेके प्यारे बच्चों मानव भी वही। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे अर्थ स्पष्ट करने के लिए दे दिया है। अब यहाँ पे कोई भी प्यारे बच्चों कुछ भी नहीं है, लेकिन यहाँ पे श्रृंगार पूछ लिया, सृष्टि का श्रृंगार कौन है, ये प्रश्न पूछा, और मनुष्य के श्रेयस्कर क्या है, और यहाँ पे एक अर्थ स्पष्ट करने पूछ लिया, यहाँ पे कोई भी पर्यायवाची शब्द का प्रयोग उसने किया ही नहीं। अब यहाँ पे देखिए, और इसको तो मैंने लिखवा दिया था कि लेखक और कवि का जीवन परिचय, लेखक और कवि का जीवन परिचय मैंने बताया था कि कोई तैयार कर लेंगे। देखिए डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी का हर साल आता है, तैयार कर लीजिए। प्रोफेसर सुंदर रेड्डी, हम कह रहे हैं इसी तीन को तैयार कर के चले जाइए, यहीं से आ जाएगा, एक को तो यहीं से मिल जाएगा, इसी को तीन को तैयार कर लीजिए, बाकी कोई पढ़िए ही ना, पढ़िए ही मत। और, और एक कवि कहा जाता है तो कवि का प्यारे बच्चों इन तीनों में से कोई सी एक का तो आएगा ही आएगा। पंचलाइट ध्रुवात्र ये 100% गारंटी है कि पेपर में हर साल आता है, तो इस बार भी आएगा, हटने वाला नहीं है। सौ पठित काव्यखंड वो आपके प्यारे बच्चों जिला के अकॉर्डिंग रहता है, किस प्रकार आपका जिला है उसके अकॉर्डिंग। अब यहाँ प्यारे बच्चों संस्कृत के गद्यांश है, इसको आप तैयार कर लीजिए, संस्कृत वाला आप स्क्रीन शॉट कर लीजिए, इसको टिक लगा लेके तैयार कर लीजिए, ठीक है ना, ये वाला। और एक ये वाला भारत देशा वाला, इसको प्यारे बच्चों आप टिक लगा लीजिए, इसको तैयार कर लीजिए। इसका संदर्भ सहित हिंदी अनुवाद करना था। और एक इसका प्यारे बच्चों श्लोक आता है ना, सुक्ति श्लोक, ये प्यारे बच्चों आप कर लीजिए ये वाला। और फिर मुहावरे, हवा से बातें करना मैंने बताया भी था, हम्म, करवाया भी था, बहुत तेजी के साथ चलना, बहुत तेजी कुछ भी, नाक में नकेल डालना, गंगा गए गंगा दास, जमुना गए जमुना दास, घोड़े बेच कर सोना, निश्चिंत हो जाना, मतलब कि परीक्षा आपकी सर पे आ गई है और आप उसकी पढ़ाई नहीं कर रहे हैं, अर्थात आप घोड़े बेच के सो रहे हैं।
और यहाँ पे संधि विच्छेद आया है, आ, आया आया है, इसको तो मैं करवा भी दिया था दिया था पिछ, पिछली वीडियोस में, तो इसको बिल्कुल आपको टेंशन ही नहीं लेना है। इसलिए आप तो ग्रामर की बिल्कुल टेंशन ना लें, आप ग्रामर की बिल्कुल टेंशन ना लें। आप देखना चाहते हो तो एक बार पेपर पैटर्न देख लीजिए, टेंशन नहीं लेना है, इसी प्रकार से आपका पेपर पैटर्न आने वाला है, ठीक है ना। तो इसलिए आपको बिल्कुल भी आपको प्यारे बच्चों टेंशन नहीं लेना है। और हाँ, ये तो आप जरूर तैयार कर लीजिए कि रस छंद अलंकार, ये जरूर से जरूर तैयार कर लीजिए। रस छंद अलंकार ये 100% है, लिखित ले लीजिए कि ये हर साल आता है, तो इसलिए इसको बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है, आप अच्छे से पढ़ लेना है। और प्यारे बच्चों एक पत्र लेखन तैयार कर लीजिएगा ना, आवेदन पत्र और पत्र प्रार्थना पत्र, ये दोनों में इसको एक तैयार कर लीजिए। और एक को निबंध, निबंध देखिए, आप बोले कि सर कोरोना वायरस पर निबंध आता नहीं, मेरे प्यारे लाडो कोरोना वायरस में नहीं आएगा, या तो आएगा तो मेरी प्रिय रचना पे आई है, भारत में आतंकवाद पर आया है, राष्ट्रीय एकता पर आई है और स्वास्थ्य शिक्षा में योग का महत्व आया है। तो ये सब प्यारे बच्चों आप पढ़िए, हाँ आप स्मार्ट तरीके से पढ़ेंगे तो ज़्यादा अच्छा नंबर गेन कर पाएंगे। तो ये प्यारे बच्चों हिंदी का है, इसी प्रकार पूरा पेपर पैटर्न रहने वाला है, इसलिए आप इसको पूरा तैयार कर लें तो आपके लिए सबसे बेहतरीन कोई हो ही नहीं सकता। ओके दोस्तों, थैंक यू, जय हिंद।